इसलिए आप निराश ना होएं, चिंतित ना होएं, परेशान ना होएं। प्रभु यीशु मसीह बहुत जल्द आपको इस विपत्ति से या फिर इन दुखों से छुटकारा देगा।
आज की शाम में जितने लोग बीमार हैं प्रभु यीशु मसीह, आपसे दुआ है प्रभु कि उनके शरीरों को छूकर चंगा करे, उनकी बीमारियों से उन्हें छुटकारा दे, उनके दर्द और तकलीफ से उन्हें छुटकारा दे, उनके घावों पर आप मरहम लगाएं परमेश्वर।
Praise the Lord. दोस्तों, हम धन्यवाद करते हैं इस सुंदर शाम के लिए जो प्रभु ने आपके और मेरे जीवन में जोड़ी है। इसलिए सबसे पहले हम परमेश्वर के वचन को देखेंगे, फिर हम आपके लिए और आपके परिवार के लिए प्रार्थना करेंगे। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि हो सकता है आप अपने जीवन में दुखों से होकर गुजर रहे हों और आप सोच रहे हैं कि मेरे जीवन में कोई सुख चैन नहीं है, मैं कराहते कराहते थक गया हूं, मैं प्रार्थना करते करते थक गया हूं, परंतु मेरे दुख समाप्त नहीं हो रहे हैं। इतने अधिक दुख हो सकता है आपके जीवन में हो, तो आज परमेश्वर का वचन आपसे बातचीत करता है और हम आपके लिए प्रार्थना भी करेंगे और प्रभु यीशु मसीह आपको इन सब दुखों से छुटकारा देंगे और आपके जीवन में सुख शांति चैन को देंगे। हम लोग देखते हैं यिर्मयाह की किताब उसका 45 अध्याय में एक व्यक्ति के विषय में जिसका नाम है बारूक, और बारूक के विषय में लिखा है कि उसने कहा कि मेरे जीवन में बहुत अधिक दुख है। वो कहता है कि मैं कराहते कराहते थक गया हूं, मैं कराहते कराहते थक गया हूं, परंतु मेरे दुखों का कोई अंत नहीं हो रहा, मेरे जीवन में कोई भी चैन नहीं है। इस प्रकार से वो बहुत अधिक परेशान है, बहुत अधिक चिंतित है, बहुत अधिक दुखी व्यक्ति है। और तब परमेश्वर का वचन उसके पास पहुंचा। यदि आप पढ़ेंगे 45 अध्याय और उसका 5 पद, तो वहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
परंतु जहां कहीं तू जाएगा वहां मैं तेरा प्राण बचाकर तुझे जीवित रखूंगा। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन बारूक के लिए कहता है, यिर्मयाह के पास पहुंचा कि जहां कहीं तू जाएगा, हालांकि वो दुख में है, हालांकि वो संकट में है, विपत्ति में है, कोई चैन नहीं है जीवन में, लेकिन परमेश्वर का वचन कहता है कि पूरी दुनिया पर, सब लोगों पर तो विपत्ति पड़ेगी, उनके जीवन में तो विपत्ति आएगी, संकट आएगा, परंतु तेरे जीवन में मैं तेरे संग में रहूंगा तुझे सुरक्षित रखने के लिए, तेरे प्राणों की हानि नहीं होगी, क्योंकि जहां कहीं तू जाएगा वहां वहां तेरे संग में तुझे बचाने के लिए, तुझे जीवित रखने के लिए मैं तेरे संग में रहूंगा और तेरे प्राणों को नष्ट नहीं होने दूंगा।
दोस्तों, आज शाम में मैं आपसे कहना चाहूंगा कि परमेश्वर का वचन कहता है कि आपके प्राणों की हानि नहीं होगी। हालांकि आप दुख से होकर गुजर रहे हैं, हालांकि आप समस्या से होकर गुजर रहे हैं, हालांकि आपके जीवन में कोई सुख चैन नहीं है, हालांकि आप कराहते कराहते थक गए हैं, हालांकि लंबे समय से आपकी प्रार्थना का उत्तर नहीं आया है, परंतु परमेश्वर का वचन कहता है, जिस प्रकार से बारूक से कहता है कि तेरे प्राणों की हानि नहीं होगी, जहां कहीं तू जाएगा वहां मैं तेरे संग में रहूंगा और तेरे प्राणों की हानि नहीं होगी। इसी प्रकार से परमेश्वर का वचन यदि आज आप ग्रहण करते हैं तो आपसे भी कहता है कि आपके प्राणों की हानि नहीं होगी। इसलिए आप निराश ना होएं, चिंतित ना होएं, परेशान ना होएं। प्रभु यीशु मसीह बहुत जल्द आपको इस विपत्ति से या फिर इन दुखों से छुटकारा देगा और आपकी प्रार्थना का प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन में आपको उत्तर देगा। तो इसलिए आप निराश ना होएं, दुखी ना होएं, परेशान ना होएं। प्रभु यीशु मसीह आपके दुखों को आनंद में बदल देंगे। आपके दुखों का अंत प्रभु यीशु मसीह बहुत जल्दी करेंगे और आपके जीवन को, आपके परिवार को वो सुख शांति से भर देंगे। तो इस विश्वास में बने रहें कि प्रभु आपके साथ में है, प्रभु आपके साथ में है। आपको हर एक खतरे, मुसीबत, दुख, बीमारियों से, विपत्ति, संकट से बचाने के लिए, आपको सुरक्षित रखने के लिए उसका वादा है कि आपके प्राणों को वो नष्ट नहीं होने देगा। तो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन। दोस्तों, हम आपका धन्यवाद करते हैं कि आप में से बहुत से भाई बहनों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है और रोज सुबह शाम हमारे साथ में प्रार्थनाओं में शामिल होते हैं। हम उनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं और प्रभु आपके जीवन में अद्भुत आश्चर्य कर्मों को करेंगे।
मैं दुर्ग छत्तीसगढ़ से हूँ। वैसे तो प्रभु ने मेरी ज़िंदगी में बहुत सारे आश्चर्य कर्म किए हैं, लेकिन मेरी सबसे बड़ी गवाही यह है, मेरा फ्रेंड है, उनके पिता की मृत्यु के बाद में वो मेंटली डिस्टर्ब हो गए थे और उनका ट्रीटमेंट यहाँ के एक मेंटल हॉस्पिटल में चल रहा था। मैंने इसके लिए WhatsApp के माध्यम से पीके ब्रदर और अमृता सिस्टर से मैसेज किया प्रेयर के लिए, और उन्होंने प्रेयर किया और वो मेरा फ्रेंड पूरी तरह से चंगा होकर अपने घर वापस आ गया है। मैं प्रभु यीशु का कोटि कोटि धन्यवाद करता हूँ और साथ ही पीके ब्रदर और सिस्टर अमृता का भी धन्यवाद करता हूँ। प्रभु इनकी मिनिस्ट्री के ऊपर ऐसी ही कृपा और आशीष बना के रखें। आमीन।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए, और मैं आशा करती हूँ कि आपने वचन को सुनकर आशीष पाई है। और मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि आप अपने विनती निवेदनों को, अपने प्रेयर रिक्वेस्ट को हमारे YouTube channel कमेंट बॉक्स में, इंस्टाग्राम में और फेसबुक में दे सकते हैं। हम आपके लिए पूरी टीम मिलकर प्रार्थना करेंगे। सो आइए हम सब मिलकर आज की शाम में प्रभु से प्रार्थना करें।
धन्यवाद देते हैं यीशु हमारे अब्बा, हम आपका धन्यवाद करते हैं पिता इस सुंदर से समय के लिए प्रभु जो आपने हम सबको दिखाया है पिता। मेरे प्रभु हम धन्यवादी और आभारी हैं प्रभु कि आपने आज, आज के पूरे दिन भर में प्रभु हम सब की सहायता और मदद किया, हमारे संग संग आप चले प्रभु, आपने हर एक के प्राणों की हिफाजत की और ये सुंदर सा पल हमें दिया कि इस शाम में प्रभु दिन भर की हर एक बात के लिए प्रभु जी हम आपके सम्मुख आकर धन्यवादी हो सके, आपके सम्मुख अपनी बातों को रख सके, अपने जीवन के उन दुख परेशानी समस्याओं को रख सके, ताकि सल्यूशन, आनंद, शांति और चैन आराम हम आपसे पा सके। प्यारे खुदावंद होने दीजिए प्रभु तेरी पवित्र प्रजा जिनसे आप प्रेम करते हैं प्रभु, ये आपके लोग हैं प्रभु जिन, जिन्होंने आपके नाम पर विश्वास किया है, जिन्होंने आपकी बुलाहट को सुनकर प्रभु तुझ पर विश्वास किया है। खुदा मैं प्रार्थना करती हूँ कि प्रभु आज की शाम में इनके जीवन में कार्य हो पिता, आज की शाम में प्रभु इनके लिए अद्भुत हो पिता। प्रभु आए तो है वो दुख में, आए तो है वो बेचैन होकर, आए तो है प्रभु समस्या में, आए तो है बीमारियों में, परंतु पिता हम प्रार्थना करते हैं कि आप सिचुएशंस को बदलने वाले, हालातों को बदलने वाले परमेश्वर हैं प्रभु। इनका दुख आनंद में बदल जाए, इनके आंसुओं को पोंछ कर प्रभु आप इन्हें आनंदित करें प्रभु यीशु। इन्हें जो बीमारी में है उन्हें आप चंगा करें और प्रभु इनके लिए आप मार्गों को निकालें, आप इनके लिए प्रभु नए दरवाजों को खोलें प्रभु। मेरे खुदावंद आज की शाम में मेरे प्रभु जो वचन के द्वारा आपने बातचीत किया, हमने प्रभु बारूक के जीवन से देखा परमेश्वर पिता कि प्रभु उसके जीवन में बहुत सारे दुख हैं, वो कराते कराते थक गया, परंतु प्रभु जब तेरा वचन उसके लिए पहुंचा प्रभु जी कि मैं तेरे प्राणों को बचाकर तुझे जीवित रखूंगा। यस my Lord Jesus, इसी प्रकार आज की शाम में प्रभु आप इन भाई बहनों से, इनके फैमिली से, इनके हर एक उस जन से जिसने तेरे नाम पर विश्वास किया है प्रभु, ये वचन आज आपने उनके लिए कहा है कि आप उनके प्राणों की हानि नहीं होने देंगे। सच में मेरे प्रभु यीशु मसीह, ये वचन जो आपने प्रभु अपने लोगों के लिए दिया है, जिस प्रकार हमने बारूक के जीवन में देखा परमेश्वर वो दुखी और परेशान और कराते कराते वो थक गया, परंतु जब तेरा वचन उसके पास पहुंचा तो तेरे वचन ने उसे ढाढ़स दिया। तेरा वचन कहता है कि तो उसके प्राणों को पिता परमेश्वर बचाकर जीवित रखेगा। आज प्रभु ऐसे ही परमेश्वर आपने अपने लोगों से भी बातचीत की है, जब वो दुखों में है, जब वो कराहते कराहते थक गए हैं, वो रो रहे हैं, बेचैन है प्रभु, किसी भी प्रकार का चैन उनके जीवन में नहीं है। मैं दुआ करती हूँ कि आज इस वचन को सुनकर प्रभु उनका हृदय प्रभु, अ, शांति को पाए परमेश्वर पिता। और प्रार्थना है मेरे प्रभु कि वचन उनके जीवन में कार्य करे प्रभु। वो दुख जो इन्हें मानो कि हर दिन अंदर ही अंदर प्रभु इन्हें मार रहा है पिता, मैं प्रार्थना करती हूँ कि आज प्रभु तेरा वचन कहता है मैं तेरे प्राणों को बचाकर जीवित रखूंगा। यस my Lord, ये दुख ये समस्या इनके जीवन से इनके जीवन से चली जाएं और प्रभु ये आनंद और चैन का जीवन व्यतीत करने पाए पिता। यदि आज इनके फैमिली में ऐसे दुख हैं, जब आप इनके फैमिली में, इनके बच्चों के लाइफ में, या फिर ये चारों तरफ से उस दुख से, उस परेशानी से घिरे हैं, मैं प्रार्थना करती हूँ कि उन दुखों को आप दूर करें प्रभु। इनके कराहने की आवाज़ आप सुन रहे हैं, इनके रोने की आवाज़ को आप सुन रहे हैं प्रभु यीशु, आप इन्हें आराम दें, आप इन्हें चैन दें प्रभु यीशु मसीह, क्योंकि वो चैन और आराम प्रभु तेरे पास में है, वो विश्राम तेरे पास है परमेश्वर पिता। होने दीजिए इनके दुखों को आप दूर करें परमेश्वर पिता। Thank you Lord Jesus. मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, आज जितने भी भाई बहन प्रभु हमारे साथ मिलकर प्रार्थना कर रहे हैं, हमारे साथ मिलकर अपने दुखों को, अपने जीवन की प्रॉब्लम्स को, अपने लाइफ की उन, अ, समस्याओं को प्रभु तेरे आगे रख रहे हैं पिता, अपने मुंह को खोलकर प्रभु उन बातों को बयां कर रहे हैं पिता। मैं दुआ करती हूँ कि आपने उनकी विनतियों को सुन लिया, आपने उनके जीवन के हर एक दुखों को दूर कर दिया है, क्योंकि प्रभु जब आपके लोग आपसे मांगते हैं तो आप उनके जीवन में कार्य करते हैं। और धन्यवाद आज की शाम में इनके दुखों को दूर किया, इनके बेचैनी को दूर किया, उस कारण को आपने दूर किया प्रभु जो इन्हें हर दिन दुख दे रही है पिता, आप उन बातों को दूर करें और प्रभु अपने आनंद को इनके जीवन में दें। और विशेषकर प्रभु यदि इन्हें डर है प्रभु कहीं इनके प्राणों की किसी प्रकार की हानि ना हो जाए, परंतु तेरा वचन कहता है कि मैं तेरे प्राणों को बचाकर तुझे जीवित रखूंगा। यस my Lord, ये वचन इनके जीवन में प्रैक्टिकली वर्क करे पिता। धन्यवाद करते पिता जितने भाई बहनों ने प्रभु आज अपने निवेदनों को पिता यूट्यूब में, इंस्टाग्राम में, फेसबुक में भेजा है प्रभु, मैं दुआ करती हूँ कि उन भाई बहनों की सुधि लेकर उनके जीवनों में आप कार्य करें मेरे खुदा। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु, आज पहली बार जितने भाई बहन हमारे साथ में जुड़े हैं परमेश्वर पिता, हम दुआ करते हैं परमेश्वर कि उनके जीवनों में आप कार्य करें, अपनी चैन सुख आराम को पिता उनके जीवन में दे और प्रभु वो जान सके कि तू ही एकमात्र सच्चा परमेश्वर है खुदा। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु, आज की शाम में जितने लोग बीमार हैं प्रभु यीशु मसीह, आपसे दुआ है प्रभु कि उनके शरीरों को छूकर चंगा करे, उनकी बीमारियों से उन्हें छुटकारा दे, उनके दर्द और तकलीफ से उन्हें छुटकारा दे, उनके घावों पर आप मरहम लगाएं परमेश्वर। धन्यवाद करते हैं प्रभु, तूने छुआ और चंगा किया, छोटे बच्चों को, नौजवानों को, बुजुर्गों को उनकी बीमारियों से आज़ाद किया। इस बात के लिए धन्यवाद क्योंकि आप यहोवा राफा हैं, चंगा करने वाले परमेश्वर हैं। आपने कहा है कि मैं ही तेरा चंगा करने वाला परमेश्वर हूँ। यस my Lord, हम इस बात पर विश्वास करते हैं कि आप ही हमारे चंगा करने वाले परमेश्वर। आ-, आपने हर एक बीमारी में पड़े हुए व्यक्ति को परमेश्वर आपने इस समय चंगा किया है। आपका धन्यवाद प्रभु। जो इनकी समस्याएं हैं, जो इनकी प्रॉब्लम्स है, फैमिली प्रॉब्लम्स है या फिर पर्सनली कोई प्रॉब्लम है, यीशु आपके आगे रखते हैं पिता, आप समस्याओं का समाधान करें। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, आपकी महिमा करते हैं। आज रात में अपनी, आ, अपनी सुख भरी नींद को आप इन्हें दें प्रभु, चैन आराम को दे। दिन भर काम करने के द्वारा प्रभु ये थक जाते हैं और प्रभु बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ये लेते हैं, परंतु जब ये तेरे पास आते हैं तो उस विश्राम को पाते हैं जो कि आप देते हैं परमेश्वर। प्रभु होने दीजिए ये सुख भरी नींद लेकर सोएं, नया दिन आपके साथ में देखें और बारंबार आनंदित होकर तेरा धन्यवाद करें। धन्यवाद प्रभु। मैं विशेषकर प्रार्थना करती हूँ प्रभु यीशु मसीह, प्रभु जितने भाई बहनों ने आपके राज्य में अपने बीज को बोया है, आपके राज्य के लिए प्रभु अपने हाथों को सेवा कार्यों के लिए बढ़ाया है, यीशु मसीह उन्हें फलवंत करे और प्रभु उन्हें बहुत तायत से आशीष दे। प्रभु बरकतों को आप उनके परिवार में, उनकी कमाई में दे परमेश्वर। और कहते किसी भी भली और उत्तम वस्तु की घटी और कमी प्रभु आपके लोगों को ना होने पाए, आप ऐसा होने में इनकी सहायता करें। आपके नाम से आपकी प-, प्रजा को आशीष देते हैं, यीशु के नाम से इस प्रार्थना को मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।